पर दोरिया जी मेरी बात पूछा गया है छोड़िये विक्तिकत कहां जारी मैं हिंदी की बात कर रहा हूं तो फिर भी माला एक है तो सवाल ये होता है कि आप तो एक लाग तो बहुत कम हुआ ना हम तो कहते हैं धूम धाम से मनाना चाहिए सभी धूम धाम से मनाए आप तंज कस रहें कि वास्ता में चाहिए तंज नजर आ रहा है आपको तो आपकी सोच का फरुग हो सकता है हम तो दस करोड़ में राम नौमी का क्या हाल होता था अरे वो क्या कह रहे है जुरूस भी नहीं निकाल सकते थे इस तरह की वेवस्पादी उनको ऐसा लगता है चुकि उनको कुछ बोलना है अब जो दस करोड़ हमने मांग दिया तो उसका जवाब उनके पास है नहीं तो इधर उधर की बात करने लगे पता नहीं कौन सी बात कर रहे हैं मुझे पता नहीं अरे राम नौमी के दिन राम नौमी तना पवित्र दिन होता है तो आप उसी समय राम नौमी में सारी महलाओं को जो सेलेंडर रेफरी कर दीजे क्या दिक्कत है उसमें उस दिन रोजगार भी बोल दीजे आज राम नौमी के दिन जब से नौरात्र चलेंगे हिंदुस्तान के उनके जो राम के बच्चे हैं जो उनकी संतान है उनको नौकरी भी मिल जाएगी किसानों को फिर बिजली भी दे दिजे वो भी राम नौमी राम कही बच्चे हैं वो दे भी कही बच्चे हैं सारे वो उनको आशिरबाद दे दिजे तो आप सिर्फ देखे फरक इतना हो गया चित्रा जी पहले धरम राजनीत के आगे चलता था आज धरम को राजनीत के पिछे चलाना चाहते हैं ये फरक है इनके हमारे पीछ में प्रेम शुक्रा जी वैसे आपकी पूरी लिस्ट लेकर में बैठी हुई हूँ आगे डिबेट में उसको लेकर आउंगे अनुराग भदारिया जी लेकिन उसके पहले प्रेम शुक्रा जी इनके सवालों पर जबाब दीजे आप कि देस्रां करोंड कर दी जी घुर्व स्वागत कर रहे तो हम उनके सवागत का रियूद कर Le 95 स्वागतर का मकारे मुच्रे दिए ने प्र खार धांती जी आज़ो अपकूर करोंडि असली प्ती बताए य हुख कितना कंक प्श्याइश ले Left अब आप अब आप अब आप अब आप बीश में दस करोड बोल दीजिए ने सुन लिजिए नवाब आप सुन लिजिए तो आसांती से श्रीमान मुलायम सिन्ह यादों के कारेकाल में राम दाने का नाम परिवर्तित करके मुलायम दाना कर दिया गया था 1990 में अखिलेश यादों के कारेकाल में राम नौमी के जुलूस प्रतिबंदित कर दिया गया तेक मुहरर निकल दा है राम नौमी के जुलूस नहीं निकल तकता हूँ आज अगर राम नौमी के चुनूसों को मनाने हैं